हमिरपुर के टाउन हाल में पुलिस पब्लिक एसोशेशन और विपार मंडल हमिरपुर की संयुक्त बैठक का आयोजन किया गया इसमें शहर में सुरक्षा विवस्था से लेकर करोना काल से निप्टने के लिए रूप रेखा तैयार की गई इस अबसर पर स्पी हमिरपुर कार्थिक एन गोकुल चंदर ने भी शिर्कत की बैठक में पुलिस पब्लिक एसोशेशन के अध्यक्ष रिमेश चंद विपार मंडल हमिरपुर के अध्यक्ष अनिल सोनी ने शहर में सुरक्षा विवस्था दुरूस्था बनाने के लिए एजंडा रखा इसमें स्पी कार्थिक एन गोकुल चंदर ने विपार मंडल को सुझाब दिया कि शहर में फिलाल 40 CCTV कैमरे स्थाबित किये जाएं ताकि सुरक्षा की दृष्टी से बजार सुरक्षित हो सके बैठक में चर्चा की गई है कि आगामी दिनों में हमीरपुर में विपार मंडल भी पीपी की तरह करोना बचाब के लिए जागरुकता अभियान शुरू करेगा जिसमें विपार मंडल अपने स्थारपर लोगों को मास्क लगाने से लेकर शोशल डिस्टेंसिंग अपनाने के लिए जागरुक करेगा आप सबके दुकानों में तो अंदर के तरफ सोब सभी लगोने CCTV लगाया होगा इतनी अंदर की जो मतलब आपकी प्रापर्टी है जो भी आप पते हैं उसकी मतलब और जो रोग काम करते हैं उसके उपर एक दिगरानी विपने के लिए बहुत इपॉर्टन है उसी तरह से अगर हम बाहर जो सड़क है जो रास्ता है या कोई चौक है वहां पर हम सब कंट्रिब्यूट करके एक साथ मिल जूनके अगर एक CCTV लगाएंगे उसका फिर हम फुलिस डिपार्टम्ट आप उसकी उपर जबी भी जरुरत पड़ती हैं उसको उपयोग कर सकते हैं इसमें देखिए सिर्फ चौरी ही नहीं हम चौरी के तरफ ही नजर रखने से मतलब हम उसका एकी उद्धेशे नहीं है पर तु कोई लड़ाई जगना हो गया कोई महिलाओं के खिलाफ कोई अत्याचार हो जाता है कोई किसी को आपको पता ही है कैसे होते हैं कोई अक्सिदेंट का केस हो जया है इंसल्थ में ऐसे इशूज में CCTV का बड़ा उपयोर होता है तो मतलब हम इंडिया को इसे देख पाते हैं जो भी कल्परिक है उनके खिलाफ हम इंडियेट कारवाई कर पाते हैं इंडियेट के हम मीडिया को बता पाता है कि चलिए यह इनकी गलती थी इनकी गलती थी और इसका video footage है तो जब CCP हो जाता है तो आपके लिए भी मतलब काफी easy हो जाता है कि मेरा मानना यही है कि हिमाचल उत्रदेश एक अच्छा स्टेंट है जिसमें लोग सुरक्षित तरीके से भी रह रहे हैं कोई अभी यहां जाते है प्रॉब्म नहीं है यहां कर बिजनेस एंटरप्राइज यह सब बढने की बहुत अच्छी मतलब एक प्लाटफॉर्म है